21 दिन में पैसा डबल। ये बात सुनने के बाद अच्छे अच्छे मेहनती लोगों के मन में भी एक बार लालच जाग जाता है और जिसके मन में लालच जाग गया उसने अपनी मेहनत की कमाई गंवा दी। कुछ ऐसा ही हुआ है Gujarat में। नौ दिन और 1400 करोड़ रुपए की ठगी और एक चीन का इंसान जिसने कि नौ दिनों के अंदर सब कुछ कर दिया और पुलिस रह गई खाली हाथ। तो हम इस वीडियो में जानेंगे कि कौन था वो चीन का शख्स जो कि Gujarat में आया कुछ दिनों के लिए, नौ दिनों में उसने इतनी बड़ी ठगी कैसे कर दी और कैसे हमारे सिस्टम को और पुलिस को पता तक भी नहीं चला। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका मेरे चैनल Bollywood Dome. कुछ इसी तरह से ऐसी ही एक बड़ी ठगी का मामला सामने आया है Gujarat से। Gujarat पुलिस का कहना है कि चीन के एक शख्स ने फुटबॉल के betting app football Gujarat football games betting app fraud के जरिए 1200 लोगों को करीब 1400 करोड़ रुपए का चूना लगाया है। चीन के शेनझेन प्रांत का रहने वाला वू यू आम्बे कुछ वक्त के लिए Gujarat आया था। उसने यहाँ के कुछ लोगों के साथ में मिलकर सिर्फ नौ दिनों के अंदर ही इस ठगी को अंजाम दिया और पकड़े जाने से पहले ही वापस चीन भाग गया। आखिर कैसे की गई ठगी? टाइम्स ऑफ इंडिया में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक अगर हम माने तो Gujarat पुलिस ने एक एसआईटी का गठन किया था। एसआईटी की पड़ताल में चीन के शेनझेन प्रांत के रहने वाले वू युआम्बे का नाम सामने आया है, जो कि फ्रॉड का मास्टरमाइंड था। आरोप है कि युआम्बे ने Gujarat के पाटन और बनासकांठा जिले में फ्रॉड को अंजाम दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक सीआईडी के ऑफिसर्स ने बताया है कि उन्हें जून 2022 में पता चला कि कुछ लोग दानी डेटा नाम की एक ऐप के जरिए Gujarat और उत्तर प्रदेश के लोगों को निशाना बना रहे। तभी उत्तर प्रदेश के आगरा जिले की पुलिस ने भी जांच शुरू की। पता चला कि इस ठगी में उत्तरी Gujarat के भी कुछ लोग शामिल हैं। सीआईडी के एक अधिकारी ने बताया कि जांच के दौरान हमें पता चला कि चीनी नागरिक वू यू आम्बे साल 2020 और 2022 के बीच में भारत आया था। उसने पाटन और बनासकांठा में भी कुछ वक्त गुजारा। इस दौरान वो बड़ी तादाद में लोगों से मिला और उन्हें पैसे का लालच दिया और उसके बाद में उसने और उसके साथ के लोगों ने मई 2022 में एक ऐप को लॉन्च किया। इस ऐप में बोली लगाने और बदले में बड़े फायदे के वादे किए जाते थे। उन्होंने आगे बताया कि 15 साल के लड़कों से लेकर 75 साल के बुजुर्गों तक ने ऐप में जाकर फुटबॉल गेम्स पर बेटिंग लगाई। कुल 9 दिनों तक ऐप एक्टिव रही और फिर एक दिन ऐप अचानक से बंद हो गई। तब लोगों को पता चला कि उनके साथ में बड़ा खेल हो गया है। इस तरह युआम्बे ने औसतन हर रोज 200 करोड़ रुपए का ठग किया है। इसके बाद सीआईडी की साइबर सेल ने इस मामले में 9 लोगों को पकड़ा था। आरोप था कि इन लोगों ने शेल कंपनियां बनाकर हवाला नेटवर्क के जरिए पैसे भेजने में युआम्बे की मदद की है। अगस्त 2022 में Gujarat पुलिस भी हरकत में आई। पाटन में आईटी एक्ट के उल्लंघन और धोखाधड़ी का मामला दर्ज हुआ। ठगी के शरगना युआम्बे को भी पकड़ने की कोशिश हुई, लेकिन तब तक वो भारत छोड़कर चीन भाग चुका था। इस साल मार्च में सीआईडी ने अपनी चार्जशीट दाखिल की थी, लेकिन सीआईडी युआम्बे के खिलाफ में पर्याप्त सबूत जुटा नहीं पाई। उसके प्रत्यार्पण की प्रक्रिया शुरू की जानी है। पुलिस के सूत्रों के मुताबिक युआम्बे अभी भी चीन के शेंजान प्रांत के अलावा हांगकांग और सिंगापुर में अपना नेटवर्क चला रहा है। ऑनलाइन ठगी के लिए उसने कई ऐप बना रखी है, तो कुछ इस तरह से ऐप के जरिए लोग कई सारे करोड़ों रुपए की ठगी कर देते हैं और ठगी का शिकार होने वाले लोगों को आखिरी वक्त तक ये लगता है कि कहीं ना कहीं उनका मुनाफा हो रहा है, लेकिन जब एकदम से ऐप का दिखना बंद हो जाता है तब जाकर उनको पता चलता है कि वो ठगी का शिकार हो चुके हैं। तो इसीलिए हम सभी को सतर्क रहना है और इसी तरह की ठगी से बचना है। आप लोगों का क्या है कहना, कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए मेरे चैनल के साथ।